तो गेमर्स, ऐसे तो आप लोगों को पता ही होगा कि Garena FreeFire जाना जाता है लूटने के लिए, लेकिन साथ में गाइस कुछ ऐसी सर्विस भी देता है जिसकी हमें तारीफ करनी पड़ती है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ही सही सुना, Garena FreeFire की तरफ से ऑफिशियली अनाउंसमेंट हो चुका है, जिसके अंदर गाइस आप लोग का जो अभी अकाउंट है फेसबुक से, उसे अब आप जीमेल से या कहीं और अदर सोशल मीडिया जैसे कि हमारा ट्विच हो चुका, फिर ट्विटर हो चुका, यानी कि बहुत सारे सोशल मीडिया है उनके साथ आप ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस कैसे ज्वाइन करना है, क्योंकि गाइस अब डबल डबल वेरिफिकेशन हो जाएगा। इसका मतलब अब आपकी आईडी कभी डिसेबल नहीं होने वाली, क्योंकि आपको पता है फेसबुक छोटी छोटी बातों पे हमारी आईडी डिसेबल कर देता है। तो ऐसे में ये सवाल उठता है कि जो हमारी आईडी इतनी महंगी बना के हमने रखी है उसको सिक्योर कैसे करें। तो गरेना ने इस पर एक बहुत ही अच्छा स्टेप लिया है। तो गाइस कैसे आप डबल स्टेप कर सकते हो आज के वीडियो में करके बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है राज और आप सभी का स्वागत करता हूँ हमेशा की तरह Raj gaming zone YouTube family में। तो दोस्तों कैसे हो, I think सब बढ़िया होंगे, आगे भी बढ़िया रहना। तो गाइस सबसे पहले तो आप ये कैरेक्टर देख रहे होंगे कि क्या है राज भाई ये, तो ये गाइस हमारा अपडेट पालोमा है जो यहाँ आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। आपको अपडेट के बाद ऐसा देखने को मिलेगा, लेकिन अपडेट कब देखने को मिलेगा उस पर मेरा कोई ओपिनियंस नहीं है। ओके, अब आते हैं हमारे मेन टॉपिक पे। तो गाइस Garena FreeFire की तरफ से जो रशिया का था वहाँ में सब ए टू जेड जितने भी सर्वर है किसी और को फॉलो करे ना करे, लेकिन Garena FreeFire को जरूर करते। तो वहाँ गाइस एक उन लोगों ने एक अनाउंसमेंट किया था जिसमें बोला था कि बहुत सारे बंदों का, यानी कि आपको भी पता होगा कि आपके कितने फ्रेंड की आईडी फेसबुक की वजह से चली गई है। ओके, फेसबुक उनको डिसेबल कर देता है, जिसमें हमारी तो कोई गलती नहीं, हमारी आईडी फेसबुक से लॉगिन होती है फिर उसको लॉगिन नहीं कर पाते, जिससे हम गेम नहीं खेल पाते। तो Garena FreeFire में एक बहुत ही अच्छा स्टेप लिया है, जो अभी आप देख सकते हो मेरा जो लॉगिन है वो यहाँ स्टेटस दिखा रहा है गाइस, ट्विटर से मेरा लॉगिन है, क्योंकि अदर सर्वर साउथ अफ्रीका का है, तो क्लियर सी बात है कि अदर सर्वर हमारा ट्विटर या जीमेल से लॉगिन है। तो गाइस इसको अब मैं अदर लॉगिन भी कर सकता हूँ, मतलब अदर लॉगिन से क्या होता है। तो गाइस आपको यहाँ राइट साइड पे क्वेश्चन मार्क दिख रहा होगा, तो इसका क्या मतलब, तो गाइस इस पर आप जैसे क्लिक करोगे तो मैं यहाँ आपको क्लिक करके दिखाता हूँ। तो गाइस इसमें गरेना का कहना है कि जो आप फेसबुक से लॉगिन करते हो उसमें रिस्क है, हमें भी इस बात का पता है। तो गाइस उस रिस्क को कंप्लीटली कम करने के लिए Garena FreeFire ने अब आप दो तरह से तीन तरह से आपकी free fire आईडी लॉगिन कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ही सही सुना। तो कैसे, तो सबसे पहला स्टेप है कि आप अपनी आईडी को अदर लॉगिन कर लो, मतलब अदर लॉगिन में आपको दो तरह से लॉगिन कर सकते हो। सबसे पहले फेसबुक और जीमेल में दो ही बड़े एग्जाम्पल दूंगा। तो आपकी आईडी ऑलरेडी फेसबुक से लॉगिन है, ओके, ऑलरेडी आप फेसबुक से लॉगिन है और आप खेल रहे हो गेम, तो आप लोग अब उसको जीमेल के साथ भी लॉगिन कर पाओगे। तो गाइस जीमेल पे लॉगिन करने के लिए आपको जीमेल पे क्लिक करना है, जैसे करोगे आपके जितने भी जीमेल हो गए यहाँ आपको दिख जाएंगे। ओके, तो ये जीमेल जितने भी दिख रहे हैं मेरे तो ऑलरेडी गाइस सोलह आईडी है, तो मैं ऑलरेडी अदर सर्वर लॉगिन कर चुका हूँ। लेकिन आपका अगर आईडी लॉगिन नहीं है तो गाइस अब आप डबल वेरिफिकेशन कर सकते हो। सबसे पहले अगर आपका फेसबुक को कुछ भी होता है, डिसेबल हो गया, चलो सीधा बात करते हैं डिसेबल हो गया, तो गाइस आपके पास ऑप्शन रहेगा कि जीमेल का आईडी पासवर्ड आपको याद होगा या उसको रीसेट करके आप जीमेल से भी अपना free fire लॉगिन कर सकते हो। तो गाइस इसमें आपका फायदा है, लेकिन गरेना का और अदर कंपनीज का नुकसान क्या है, तो गाइस इसमें उनको डबल सर्वर पे आपकी डेटा रखने पड़ेंगे और गरेना का जो अभी जो गरेना पे आरोप है वो है गाइस हमारे डेटा चोरी किया यानी कि सिक्योरिटी का। तो पहले से ही वो हमारे फेसबुक के डेटा तो लेके बैठे हैं, अब जीमेल पे भी लेने वाले हैं। तो गाइस इस पे गवर्नमेंट का पूरा का पूरा ध्यान है। तो गाइस मेरे ख्याल से जितना भी मेरा एक्सपीरियंस है उस हिसाब से बताऊँ तो आपको ये अपडेट के बाद तुरंत देखने को नहीं मिलेगा। पहले Garena FreeFire अपना क्लियर चिट देगा गवर्नमेंट को कि भाई हमने कोई डेटा चोरी नहीं किया, उसके बाद ही ये अपडेट आने वाली, क्योंकि पहले से ही हमारे डेटा वो ले रहे थे, ऐसा गरेना गवर्नमेंट का इंडिया का कहना है। तो अब डबल तरीके से तो लेने नहीं देंगे। लेकिन गाइस ये अपडेट आ गई तो पर्सनली गाइस मेरा सजेशन रहेगा कि आप इसको ज्वाइन जरूर कर लेना। अगर अभी आप अदर सर्वर से जैसे कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, ये सभी जगह से देख रहे हो तो ये कर लेना है, क्योंकि गाइस इंडिया में तो आने के लिए अभी टाइम है, एक दो वीक में आ जाएगा, जब रिसेंट आके हमारा O B thirty three update होके आएगा उसके बाद ये देखने को मिलेगा। लेकिन अदर सर्वर में अभी चल रहा है, जिससे गाइस बहुत ही बड़ा फायदा आपका ये है कि अभी के लिए सिर्फ आप एक फेसबुक पे ही टिके हुए हो, अगर फेसबुक को कुछ हुआ तो आपकी आईडी तो गई। तो गाइस ऐसे में आप लोगों के पास डबल ऑप्शन रहेगा, अगर जीमेल या ट्विच या किसी भी अदर विकीपीडिया कहीं से भी आप लॉगिन कर लेते हो तो आपको सिक्योरिटी पूरी मिलेगी, जिससे आपकी आईडी कभी Ban नहीं होगी। तो गाइस इस पे आपका क्या है ओपिनियंस कमेंट में जरूर बताना। बाकी पर्सनली मुझे ये अपडेट तगड़ा लगा, जिसमें गाइस डबल स्टेप हो जाएंगे तो आईडी का कोई टेंशन ही नहीं रहने वाला। तो बस गाइस आज के वीडियो में यही बताना था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं एक ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय Bharat, love you all guys, in the next video.